हेलो गाइस, दुनिया का सबसे पहला नौकर रखने वाला व्यक्ति का नाम है, उसका नाम अश्वित था। उन्होंने सबसे पहले नौकर रखा था। फैक्ट नंबर टू, यह हमजा बेंजल है, जिसने 217 बैंकों को हैक किया और 280 मिलियन कमाए और, और फिर ये अफ्रीका को दान कर दिया। फैक्ट नंबर थ्री, भारत में एक मंदिर है, उस मंदिर का नाम है लेपाक्षी मंदिर। उस मंदिर का पिलर पिलर का वज़न एक टन का था और वे पिलर ऊपर में लटके हुए हैं। उसे नीचे से कोई भार नहीं है, फिर भी वे ऊपर से लटके हैं और वे गिरते नहीं। ये अजब का पिलर है या कहूँ कि प्रकृति का एक करिश्मा, पता नहीं। फैक्ट नंबर फोर, कार में जो सीट होते हैं उसमें कार में सीट में को आराम देता है और उसका एक और भी काम हो सकता है, जैसे कहूँ कि उसका एक और उद्देश्य हो सकता है। यदि आप पानी में डूब जाते हैं तो आप एक हेडशेरों को अलग कर सकते हैं और इसे तोड़ने के लिए धातु के खिलाफ, खिड़की के खिलाफ हो सकते हैं, मतलब खिड़की को भी तोड़ सकते हैं इसको खोल करके। ये फैक्ट याद रखें, आपको बड़ा ही काम देगा। फैक्ट नंबर फाइव, चीन में जो मॉल होते हैं उसके उसके ऊपर एक घर बने होते हैं, मानो कि वे अलग ही दुनिया हो और वहाँ के लोग अलग ही मज़ा या कहूँ कि आनंद लेते होंगे। उसके मॉल के ऊपर घर, उसका अलग ही कुछ दुनिया होगा। उसके ऊपर खेत, उसके ऊपर खेती भी किया जाता है। वाकई में चीन तो चीन ही रहेगा। फैक्ट नंबर सिक्स, इटली में रहने वाले एक लड़का बेटो बेनोडेटा सुपिनो ने उन्नीस सौ बयासी में एक किताब पढ़ रहा था, जब अचानक उसकी किताब में आग लग गई और उसके साथ कुछ अजीब होने लगा। जब वह सोता था तो उसकी अंदर उसकी उस उसकी चादर जल जाती थी और साथ ही साथ उसके साथ ये भी होता था कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक कोई भी काम नहीं करता था और ये इसका साथ कई दिन तक रहा। जब इटली के उस लड़का ने अपने आप कंट्रोल नहीं किया तब तक उसके साथ ये सब होता रहता था। उसने कंट्रोल करना सीख लिया, जैसे कि उसके पास एक कोई मैजिक आ गया हो। फैक्ट नंबर सेवन, इंडिया वाले को ये फैक्ट सुनने के बाद मज़ा ही कुछ आ जाएगा। भारत का सबसे बड़ा ध्वज के लिए एक विश्व रिकॉर्ड बनाया गया, जिसे पचास हज़ार लोगों ने बनाया है। इसे स्पेस शेप से भी देख सकते हैं। ये बहुत बड़ा झंडा बन गया। मज़ा आ गया ने प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फैक्ट नंबर एट, चीन में ऐसे ट्रेन है जो आपके रूम के अंदर से पार होंगे। या आप सवारी करना चाहते हैं वैसे ट्रेन का लुक, आप सीधे चीन चला जाइए, कुछ चीज़ चीन में ही मिलेगा। इंडिया में आते आते आप बूढ़ा जाओगे। चीन में एक रेलवे ट्रैक है, मतलब मतलब आपके घर के अंदर से पास होगा वे रेल। कुछ अलग ही है ये।